नमस्कार दोस्तों जैमातादी आप सुभी का बहुत स्वागत करता हूँ आपका अपना योटीव चैनल में दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं सुकुरुवार 8 अक्टूबर आपके राश्ची के दैनिक राश्ची फल के बारे में लेकिन उस से पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग की बारे में 8 अक्टूबर 2021 सुक्रवार का दीन है और आश्विन मास के सुक्लपक्स की दोतियत थी है नक्षत की बात करें तो श्वाती नक्षत है और योग रहेगा विश्कुम्ब योग और चंद्रमा की जो इस्तिती है वह रहेगा तूला राशी में और आज का सुब जमय यानि अब रिजुत मौर्थ की बात करें तो तक्रीवन 11 बचकर 51 मिनट से 12 बचकर 36 मिनट तक रहेगा यहां शमय में किसी भी प्रकार की नए कारी की शुरुबात बिलकुल कर सकती है आज का सुब जमय यानि राहुकाल की बात करें तो शुबह 10 बचकर 46 यहां शमय में किसी भी प्रकार की नए और शुब कारी करने से बचिएगा क्योंकि यहां शमय अशुब माना जाता है चलिए बात करते हैं आज का देनिक राशिफल आज किसी महत्पून गोश्थी या शभा में जाने का अफश्वर प्राप्त हो सकता है इसे नजर प्राप्त हो शकता है इसके उपरांतिहां शमय यूवा वर्ग इस बात का अवश्च धिहन रखें कि कोई और नेतिक काम जैसे जुवा शर्टा आदी से जुड़े लोगों के साथ शंपर्क ना रखें उन्से मेल मिलाप ना रखें क्योंकि इसकी बज़ाश्य आपकी भी म रोजमर्रा की दिनचरिया से हट कर कुछ रशनात्मक और सिरिजनात्मक सम्वंधित कारियों में शमय वैतित करेंगे इसको उपरांतिहां में चल रही कोई पुरानी शमस्या का हल ही रिस्तिदारों की मद्यस्ता से हल हो जाएगा इसको उपरांती हश्र में कुल मिलाकर्श में खुशनुमा वैदित होगा जिसको उपरांती हश्र में जोखिम भरे काम जैसे सेयर शाटा आदी में किसी प्रकार का निवेश आदी ना करें क्योंकि भारी नुक्सान होने की आशंका लग रही है आपको पैशा भी फ़ंश जाने दें इसके लिए अपने वानी पर अधिक से अधिक शयम रखने के आप कोशिश करें वेवसाय की बात करतो यह समय बेवसाय की गति वेधियां धीरे धीरे घती पकड़ रही है इसको अप्रांती हश्र में अपना ध्यान मार्केटिंग वर अपनी प्रडेक्ट के परम करेंगे तो इसमय आपको बड़ा नुक्सान होगा इसलिए आज आप कोई भी कारी सोच समझ कर करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा लव लाइफ की बात करतु यह समय परिवारिक वाता वरन खुशनुमा रहेगा और एक दुसरे के साथ आज आप शमय वैतित करेंगे इस आपके लिए अवश्यक है फाइदे की बात करें तो इस समय इन्वेस्टमेंट के लिए शमय अनुकुल है इस समय आप मकान आदी अचल संपती खरिच सकती हैं अचानक कोई बड़ा फाइदा होश रखता है नुक्सान की बात करें तो अपनी खर्चों पर कंट्रोल रखें सोच समसकर आप खर्चे करें इस समय निवेस और लेन देन में शावधानी बर दें इस समय रख्च से संबंधित बिमारी आपको परशान भी कर शकती है उपाई की बात करें तो आदिती हिर्देश तरोत का पाठ करें आपका शुबरंग लाल कलर है बागशाली अंक आपका छी है